Hello है guys Riju here and welcome back to my channel. तो गाइज कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो गाइज मैं आज आप लोगों को बताऊंगा Oppo A53 का जो पासवर्ड लॉक है, तो गाइज कैसे तोड़ना है इस वीडियो में बताऊंगा, कैसे फोन को रीसेट करना है, कैसे क्या करना है, सारा चीजें इस वीडियो में बताऊंगा। तो गाइज वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए और चैनल पर पहले बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो गाइज मेरा नाम है riju और आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल TECHNICAL RIJU। तो गाइज चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस मैंने
पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया कि Oppo A53 को अनलॉक करना है तो मेरा व्हाट्सएप पर मैसेज करिए। तो मेरा व्हाट्सएप नंबर भी वीडियो का नीचे दे दिया था और बहुत सारे लोग मुझे बहुत परेशान कर रहे हैं, कॉल करके भी पूछ रहे हैं भाई जितना भी पैसा है मैं आपको दे दूंगा, आप online अनलॉक करके दीजिए, फ्लैश करके दीजिए। तो गाइज ओप्पो का सर्विस अभी बंद है, सर्वर जो है ओप्पो का ऑफ है, Oppo online फ्लैश नहीं हो रहा है। तो गाइज आपका फोन का अंदर मीडियाटेक प्रोसेसर लगा हुआ है तो आप खुद ही कर पाओगे, ठीक है। आपका पास लैपटॉप कंप्यूटर है तो आप खुद ही कर पाओगे अनलॉक। तो गाइज एक छोटा सा फाइल आपको डाउनलोड करना है और एसपी टूल से आपका फोन अनलॉक हो जाएगा वन क्लिक में। तो गाइज कैसे करना है, तो गाइज आई बटन पर लिंक मिल जाएगा वो वाला वीडियो का। तो गाइज आई बटन पर जाइए और वो वाला वीडियो देखिए, आपका फोन का अंदर मीडियाटेक प्रोसेसर लगा हुआ है। तो जैसे कि मान लो Oppo A15 है, Oppo A31 है, Oppo A15, A15s है। तो गाइज बहुत सारे फोनों में मीडियाटेक प्रोसेसर लगा हुआ है। तो गाइज आपको पहले चेक करना है आपका फोन का अंदर मीडियाटेक प्रोसेसर लगा हुआ है या क्वालकॉम लगा हुआ है। तो गाइज Oppo A53 तो नहीं होगा, Oppo A53 के अंदर क्वालकॉम चिप्स लगा हुआ है, क्वालकॉम प्रोसेसर लगा हुआ है और यूएफएस चिप्स, उसका साथ यूएफएस चिप्स लगा हुआ है। तो गाइज Oppo A53 unlock नहीं होगा, online अनलॉक, ऑनलाइन सर्वर तो अभी ऑफ है। तो गाइज ऑफलाइन में भी नहीं होगा, ऑफलाइन में करने के लिए आपको सीपीयू ड्रिल करना पड़ेगा। तो गाइज जिसका पास यूएफआई या इजी जेटेक बॉक्स है वही कर पाएगा, ठीक है। यूएफआई में तो सपोर्ट नहीं दिया है, यूएफआई का यूएफएस आप हार्डवेयर टूल अभी तक आया नहीं, तो जिसका पास इजी जेटेक बॉक्स है वही कर पाएगा। आ, तो सीपीयू ड्रिल करके। तो गाइज इसमें डेड होने का भी चांस है, ठीक है। तो गाइज आपको क्या करना है, आ, कैसे अनलॉक करना है, आ, आपको ऑफलाइन में करने के लिए आपका फोन खोलना पड़ेगा, सब कुछ खोलना पड़ेगा, सीपीयू ड्रिल करना पड़ेगा, डेड होने का भी चांस है। तो गाइज आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, कहीं पे भी नहीं जाना है, YouTube पर भी वीडियो मत देखिए, ठीक है। YouTube पर भी वीडियो मत देखिए, बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएगा कि वॉल्यूम अप एंड डाउन से करो, ऐसा करो वैसा करो, hard reset हो जाएगा। तो गाइज hard reset नहीं होगा, ओप्पो, ओप्पो का फोन hard reset नहीं होता है, ठीक है। Oppo Vivo hard reset नहीं होता है। तो गाइज आज तक किसी ने hard reset कर नहीं पाया ओप्पो और वीवो रियलमी का फोन। तो गाइज बाकी एम आई तो हो जाता है Hard Reset हो जाता है सैमसंग सैमसंग वगैरह Hard Reset हो जाता है। तो गाइज़ आज तक किसी ने Oppo Vivo Realme hard reset कर नहीं पाया। और अभी जो 2021 में तीन चार फ़ोन आया है Vivo Y twelve S Vivo Y twelve S और तीन चार मॉडल आया है Hard Reset हो रहा है। तो गाइज़ पता नहीं कब तक होगा, जब सिक्योरिटी अपडेट हो जाएगा एंड्रॉइड वर्जन चेंज हो जाएगा तो Hard Reset नहीं होगा। तो गाइज़ Oppo A53 को अनलॉक करने के लिए आपको क्या करना है? तो गाइज़ आपको कहीं पर जाना नहीं है, सर्विस सेंटर सीधा जाना है आपको, ठीक है? कहीं दुकान पे भी नहीं जाना है आपको। आपको सीधा सर्विस सेंटर जाना है बिल लेकर। आपका फ़ोन का बिल बिल है तो आप बिल लेके सर्विस सेंटर जाइए। बिल नहीं है तो आपको क्या करना है आ, जो फ़ोन का डब्बा है बॉक्स है वही लेकर जाना है। और एक आपका आईडी आईडी कार्ड लेके जाना है आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस आपका जो भी है। तो गाइज़ आपको एक आईडी कार्ड लेके जाना है। आपका पास बिल नहीं है तो बॉक्स नहीं है तो आपको आईडी कार्ड लेके जाना है। और आपका पास बिल नहीं है तो आपसे पैसा लेगा। हज़ार से पाँच सौ रुपया लेगा, पता नहीं कितना लेता है, पाँच सौ रुपया लेता है। तो गाइज़ अगर आपका पास बिल है तो फ्री में हो जाएगा, आपसे पैसा नहीं मांगेगा, फ्री में हो जाएगा। तो गाइज़ ओप्पो का फ़ोन Hard Reset नहीं होता है, ठीक है। मीडियाटेक है तो मीडियाटेक का अपडेट दे दिया है ओप्पो ने कि यूएमटी से हो जाता है एमआरडी से हो जाता है। आप सीधा एसपी टूल से भी एसपी एसपी टूल से भी कर पाओगे, ठीक है। वो वाला वीडियो का लिंक आई बटन पर मिल जाएगा, फिर से मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को। पहले मॉडल नंबर चेक करिए और सीपीयू चेक करिए, फ़ोन का सीपीयू कौन सा है, क्वालकॉम है तो नहीं होगा, सर्विस सेंटर जाना ही होगा। और ऑनलाइन किसी से किसी से मत पूछिए कि भाई ऑनलाइन कर दो। बहुत सारे बंदा ऐसे है कि पैसा खा के बैठ जाएगा, आपका पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है, कभी भी नहीं मिलेगा, आपका फ़ोन भी अनलॉक नहीं होगा, मैं ये बात बता दे रहा हूँ। तो गाइज़ किसी को पैसा नहीं देना है Oppo Oppo A fifty three unlock करने का, किसी को पैसा मत मत दीजिए, किसी पर किसी किसी का ऊपर भरोसा मत करिए, ठीक है। किसी ने बोल रहा है कि भाई पाँच सौ दे दो, हजार रुपया दे दो, अनलॉक कर दूंगा, फ्लैश कर दूंगा, तो आप उस भाई से कांटेक्ट मत करिए, उससे दूर रहिए कि भाई बो, बोलिए कि मैं सीधा सर्विस सेंटर जाऊंगा, फ्री में हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर पहले बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।